नमस्कार दोस्तों, वेलकम तो माई चैनल संबाद टीवी, मैं लेके आया हूँ लेटिस्ट खवरें पाकिस्तान, बंगलादेश और नेपाल से, मैं हूँ प्रोफेसर आलफा, प्लीज लाइक और सब्सक्राइब माई चैनल, इफ यू वांट तो नो दी लेटिस्ट न्यूस और नेपाल, पाकिस्तान और बंगलादेश, सबसे पहले हम जाएंगे बंगलादेश, जानेंगे वहाँ पे, अभी तक सेख हसीना के खिलाप क्या प्रोफेगेंडा चल रहा है, और वहां की गौवर्मेंट जो है, सेख हसीना के एगेंस्ट एक्शन लेने में कैसे अपनी स सारी रिसोर्स को लगा रही है, फिर हम जाएंगे नेपाल, जहां पे मारवाडी समुदाई के एगेंस्ट में जो अंदोलन चल रहा था, बालेन का, बालेन जो काटमंडू में मेर है, उसका क्या हो रहा है, और अल्टिमेटली हम लोग जाएंगे पाकिस्तान में, जहां पे रीसेंट ही, जाकिर नायक में खूब सारा रायता फैला है, आप लोगों को जानके हैरानी होगी, जाकिर नायक साहिब वहाँ पर इस्टेट गेस्ट बनके गए थे, और उन्होंने जम के रायता फैला है, जाहिलों के देश में यह हो सकता है, यह उम्मीट, सबसे पहले चल बिरुद्धे ग्रेफ्तारी परो अना जारी, जुलाई आगोस्टे गन होत्तार बिचारेर परोबुर्टी शुनानी आथार नोवेंबर सुना आपने आज की जो खबर है, खबर यह है जो बांगलादेश की जो जुडिसरी है, जुडिसरी में आदेश दिया है सेख हसीना को अठारा नवंबर तक गिराफ्तार किया जाए और कोट के सामने हाजिर किया जाए, सेख हसीना, after fall of her government, she is staying in India, she is not in बांगलादेश, के लिए उन्होंने जुडिसरी को प्रसराइज करके एक ओडर निकाला है, जो थारा नवंबर तक सेख हसीना को गिराफ्तार किया जाए और बांगलादेश के कोट के सामने प्रेस किया जाए, बात तो वही होगी, होना जाना कुछ नहीं है, बस वहावायां बटोडनी है, जो सेख हसीना को हम गिराफ्तार करेंगे, हम उसको कोट के सामने ट्राइल करेंगे, जनोसाइड का केस चलेगा वगरा होगा, आप भी समझ सकते हैं, सेख हसीना बांगलादेश में है नहीं, वो अभी भारत में है, फिलाल भारत में है, और ये जो है, ये पापुलर पॉलि पॉलिटिकल एक्टिविटिस बढ़ा दिया है, और ये सारा जो है, मतलब खेल जो चल रहा है, अवामी लीग को पूरी तरह से पॉलिटिकल सिस्टम से बाहर करने का इनोंने प्लानिंग कर रखा है, और डेली कुछ न कुछ सेख हसीना के एगेंस्ट, कुछ न कुछ न कु इसी चीजें आती रहती हैं, जो वहां के जो मतलब खातर है, जो वहां के अंदोलनकारी है, इस्लामिस फंडामेंटलिस्ट है, उनको पैसिफाई करने का एक टूल है, तो बंगलादेश में यही हो रहा है, सेख हसीना के एक्टे एक्शन हुआ था, जो सारी छूपिया उन् पॉलिटिकल एक्टिविटिस बढ़ा दिया है, और जानते हैं क्या चल दे बंगलादेश में? अब हम चलेंगे नेपार, जहां पर आपको पता है, जो इसीना किसे तरह से हरास किया जाए, तो यह नियूस है हमारे बंगलादेश से, अब हम चलेंगे नेपार, जहां पर आपको पता है, जो एक मुद्दा चल रहा है, मुद्दा चल रहा है आपका नेपाली भर्सिस मारवारी के एगेंस्ट, और उसमें जो मतलब अठाड़ा बना हुआ, वो बना हुआ एक धर्मसाला, जो नेपाली कम्शाला, जो मिजगाड़ेट नेपाली कम्शाला, जो मारवारी के एगेंस्ट, और वो धर्मसाला, जो मारवारी रन कर रहे थे, उसको वहां का जो मेयर है, बालन, बालन काफी पॉपुलर मेयर है, सोचल मीडिया मतलब वगरे से पॉपुलर हुआ है, उसने एक रैप बैटल में पा जो जो थे दिखा पावर भल It is a good mayor by the way, but he meant to use और उसने अंतलब ऑप्यक्रो जो में खाले में से यॉस ऑव्सहने के बाप्रोश सक्रावेड शेक्त्र है, उसने उस जख्कर में एक धरमसाला जो मारवारी कम्म्निटी, यिवरे जो और जो काम कर दो थी उसको उसको जो है वहां से मारवारी कम्मिटी के occupancy से हटाने की कोशिस उसने स्टार्ट कर दी वो मेर है तो उसके powers limited है तो उसने जो मतलब eviction notice वगरा जो भेजा और जो दोजर वगरा भेजा वहां पर development के नाम पर धर्मसाला जो मारवारी कम्मिटी दन कर दे थी वो बवा प्रभावी धरुका लागी बिभेन ना निकतिक तम्रणाय अरुगार ने तयारी ततका आल पुना निद्मार रा पुना वेपुस्तापन का काम अगी पढ़ाउने प्रधान मंत्री केपी सर्वा ओली को भनाई को है पनी रहात पाउन बाट बंजीत ने तो पतिनात को स्व नेपाल में बेसिकल ये हो रहा है जो बालेन जो है बालेन में महां पे धर्मसाला में बोट लगाई वहां पर बोड लगा दिया और डोजर के अपने बैलिया है पुलिस ने उपने ने इसका कर्या ने काती है तो यह जो लड़ाई जो है काटमनू से अभी जो है नैशनल लड़ाई हो गई है और ओली ने भी मतलब ओली जो वहां के प्रधान मंत्रे उन्होंने भी इसका इंट्रफेर किया है और बोला जो मतलब बालिन वो उचित कदम नहीं ले रहा है और एस्पी ने सांती बनाए प्रिडम मिला यह खबर नेपाल से नेपाल में आप समझी रहें जो क्या है जो मतलब कुछ भी चीप पॉपुलरिटी चाहिए वहां के नेताओं को तो वो क्या करते हैं मधेसी या फिर मारवाडी कम्यूटी बिजनेस कम्यूटी उसको टार्गेट करते हैं और बोलते हैं तो इसी ने हमारे बेस को रहीं किया है यह वहां की पॉलिटिक्स है तो अभी आपको हम ले चलते हैं पाकिस्तान हमारा मतलब सबसे प्रिय और मित्र पाकिस्तान वहां पर हमारे जाकिर नायक साथ पहुंचे हुए हैं और वहां पर क्या खब्स भी आईनी तर्मीम पर बड तरक मसविदे पर पी टी आई से मुशावरत का फैसला कर लिया मौला ना फजल रह्मान हस्मी मसविदा पी टी आई कियादत के साथ शेयर करेंगे खुसूसी कमेटी का इजलास कल दुबारा होगा खुछ शिचान ने कहा कि एक दो दिन में आईनी तर्मीम के आवाले से इत पर काम्याबी जरूर मिली चाहिए तो वहां पर चल रहा है चंस्टिशनल एमेंडमेंट के लिए सारे सर्व दलिया मैं बैठा है वहां की जो पार्टियां है जैसे अनवास सरिप की पार्टी है बिलावल हुक्टू की पार्टी है सारी मतलब आल पार्टी में एक अनवास बनाने की कोशिस चल रहे है जाके जन्यक ने कैसे मित्टी पलीग की है वहां पर मतलब जो एक तरह से मजाग बना दिया है फीमेल्स का मजाग बना दिया है लरकियों के फीडम गा तो वो न्यूस तो लोग चलाएंगे नहीं, उनका मतलब एकदम मीडिया जो है, इस्टेट, गोधी मीडिया इंडिया में कहते हैं बिकाव बजारू मीडिया जो है पाकिस्तान के, तो वहाँ पे कुछ खबर नहीं होगी, जाके नायकी, वहाँ पे कोई खबर नहीं होगी, पक्तून ख़ाकी, कोई खबर नहीं होगी, मतलब जो लोग मर रहे हैं बलुचिस्तान में और सिंध में, दू टू अट्रोसिटीज अफ पाकिस्तान गवर्मन और वो उनका न्यूज जो है, बस कंसिटूशनल अमेंडमेंट चल रहा है, निताओं ने जा किया, अचिंद जा किया, आईनी तर्मीन पर मुझावरत के लिए वजिर आजम शैबाज श्रीफ की सदर आसिफ ली जडर्दारी से हां मुलाकात, एवान سदर में होने वाली आईनी तर्मीन से मतलिख अमूर पर मुझावरत, मुलक की मौजूदा सियासी तो प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर की मीटिंग रही है, कंस्टिशन कुछ अमंगमन करना है वगरा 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 तो यही न्यूज है हमारे प्रवसी मुलक पाकिस्तान से I thank you all for joining my news update on South Asia Please let me know what kind of news and what kind of videos you want regarding our neighboring countries Thank you for joining my videos Namastas